Hello friends, Dhanashri Cake's Hindi में आप सबका स्वागत है। तो आज हम यहाँ बेकरी स्टाइल Butterscotch Cake देखने वाले हैं। तो देखो ये लग रहा है ना बेकरी स्टाइल, तो ये केक हम डिटेल में देखने वाले हैं, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलो तो इस प्यारे से केक को शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने डेढ़ के जी का केक स्पॉन्ज बनाया है। ये मैंने आठ इंच के टीन में बनाया है। और यहाँ मैंने तीन कप प्रीमिक्स लिया था, यानी साढ़े पाँच सौ ग्राम प्रीमिक्स यहाँ मैंने लिया है। और ये जो स्पॉन्ज है ये मैंने आठ इंच के टीन में बेक किया है। इसके मैंने तीन लेयर बनाए हैं और एक लेयर यहाँ मैंने रख दी है। तो यहाँ मैंने शुगर सिरप से सोक कर रही हूँ, या आप नॉर्मल वाटर से भी सोक कर सकते हो। और यहाँ मैंने two and half cup cream beat की है, वो भी क्रीम मैंने स्प्रेड की है। तो यहाँ देखो थोड़ा ज़्यादा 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 भी नहीं है और कम भी नहीं है, ऐसी क्रीम स्प्रेड करनी है। आपको पसंद आती है तो ज़्यादा भी आप डाल सकते हो। तो बाद में यहाँ मैंने बटर स्कॉच का क्रश डाला है। मेरे पास ये फूड राइट कंपनी का बटर स्कॉच का क्रश है, ये मैंने डाला है। आप मालाज कंपनी का भी यूज़ कर सकते हो या अदर कौन से भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हो। तो बाद में सेकेंड लेयर और वही प्रोसेस यहाँ हम रिपीट करने वाले हैं। आप मेरे चैनल पे नए हो या मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो सबसे पहले चैनल को Subscribe करना और उसके बाजू में बेल आइकॉन है वो भी प्रेस करना। इससे क्या होगा, हमारा, हमारे चैनल पे ऐसे ही नए नए वीडियो आते रहते हैं और उसकी लिंक नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल जाएगी। तो देखो मैंने सेकेंड लेयर भी कंप्लीट की है और फिर से क्रश डालने वाली हूँ। क्रश से प्रॉपर टेस्ट आ जाती है, तो क्रश डालने में कंजूसी मत करना, क्योंकि ये क्रश हम जो डालते हैं इससे प्रॉपर उस उसी फ्लेवर का टेस्ट आती है। आपने पाइनएप्पल बनाया तो पाइनएप्पल का क्रश डालना, मिक्स फ्रूट बनाया तो मिक्स फ्रूट का डालना। तो देखो तीसरी और लास्ट लेयर यहाँ मैंने रख दी है और फिर से सोक कर रही हूँ। यहाँ मैं शुगर सिरप यूज़ कर करती हूँ, आप नॉर्मल वाटर से भी सोक कर सकते हो। तो देखो लास्ट लेयर भी मैंने रख दी है और पूरा केक जो है ये मैंने क्रीम से कवर करने वाली हूँ। तो यहाँ देखो मैंने पूरा केक दिखाया है आपको। तो क्रीम, पूरा क्रीम से हम ये केक जो है ये कोट करने वाले हैं, अच्छे से फिनिशिंग करनी है। यहाँ मैंने two and half cup cream ली है।
ये ये 500 ml तक होगी। बाद में यहाँ मैंने 550 ग्राम पाँच पाँच सौ पचास ग्राम प्रीमिक्स लिया था और उसमें मैंने बेक किया है आठ इंच के टीन में। तो आपको ये डेढ़ किल, डेढ़ के जी की ऑर्डर आ गई तो ये केक ज़रूर देखिएगा। यदि आपको एक किलो का करना है तो 380 ग्राम या 360 ग्राम प्रीमिक्स लेना है और उतनी ही क्रीम ले, लेनी है और वो बीट करके लेनी है और फिर बाद में वो एक केजी का केक बन जाएगा। तो हमारा ये जो केक है ये डेढ़ के जी का बन गया है। तो ये बेकरी स्टाइल बन गया है, प्रॉपर बेकरी स्टाइल लग रहा है। तो यहाँ मैंने प्लेन स्क्रैपर की हेल्प से केक को फिनिशिंग की है और बाद में थोड़ी क्रीम ली है और उसमें मैंने थोड़ा येलो कलर डाला है। यहाँ मैंने लिक्विड येलो कलर डाला है, आप जेल कलर भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन येलो पिंक ऐसे जो लाइट कलर होते हैं तो इसके लिए आप लिक्विड कलर ही यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इस इससे भी अच्छा अच्छा इफ़ेक्ट आ जाता है। येलो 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 या पिंक के लिए भी लिक्विड कलर भी अच्छा होता है। तो यहाँ देखो पूरा केक जो है ये ये मैंने येलो कलर के क्रीम से कवर किया है, लेकिन यहाँ मैंने लाइट येलो कलर बनाई है, जैसा बटर स्कॉच का कलर होता है। तो देखो आपको चाहिए तो आप डार्क कलर भी बना सकते हो, लेकिन यहाँ मैंने प्रॉपर लुक देने के लिए यहाँ लाइट कलर की क्रीम यूज़ की है। तो बहुत अच्छा और बहुत अच्छी फिनिशिंग हमारे केक की हो गई है। तो देखो प्लेन स्क्रैपर से अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। तो एक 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 प्लेन प्लेन स्क्रैपर ज़रूर ज़रूर ले, लेना। तो देखो यहाँ मैं फिर से जिगजैग वाला स्क्रैपर मेरे पास है, तो इससे मैंने स्क्रैप किया है या डिज़ाइन बनाई है। और बाद में मेरे पास है जेल ब्लैक, रेड और येलो, और इससे हम ऐसा राउंड बनाएंगे। यहाँ हम वेब डिज़ाइन बनाने वाले हैं, लेकिन हम अलग-अलग कलर से बनाने वाले हैं। जैसे बेकरी में बेकरी स्टाइल केक लगता है, ये प्रॉपर वैसा ही हमें बनाना है। तो देखो फिर से यहाँ मैंने एक ब्लैक कलर का राउंड बनाया है और फिर बाद में रेड कलर का राउंड, फिर से येलो कलर का राउंड। तो यहाँ मैं ऐसे अलग-अलग कलर यूज़ करने वाली हूँ, तो आप इससे भी अलग कर सकते हो। जस्ट मैंने आपको आइडिया दी है ब्लैक फॉरेस्ट Butterscotch Cake कैसे बनाना है। तो देखो बहुत अच्छा ये केक हमारा बनने वाला है। बनने के बाद तो ये बहुत प्यारा लगता है। तो एक एक राउंड यहाँ मैंने अल्टरनेट बनवाया है और फिर से ये एक टूथपिक ली है, इससे हम अंदर के साइड में खींचते हैं। तो देखो कितनी प्यारी यहाँ वेब डिज़ाइन बन गई है। तो बहुत अच्छा ये केक बन चुका है। आप भी ये केक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ मैंने लिया है नूर का फोर्टीन नंबर का नोज़ल और उससे यहाँ मैंने छोटे-छोटे रोजेट्स बनाए हैं और बॉर्डर भी बनाई है।
तो देखो लग रहा है ना प्रॉपर ऐसा बेकरी स्टाइल केक। तो ये केक आपको पसंद आएगा तो हमारे चैनल को या वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करिएगा, ताकि आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली में जो केक बना रहे बन, बनाते हैं उनको आसानी हो जाएगी। तो यहाँ मेरे पास कोई रेडीमेड Butterscotch के क्रंचेस है, इससे मैं गार्निश कर रही हूँ या डेकोरेट कर रही हूँ। तो देखो कितना प्यारा हमारा केक बन चुका है। यदि आपको ये मेरा केक पसंद आएगा तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा Share करिएगा। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो देखो लग रहा है ना प्रॉपर बेकरी स्टाइल हंड्रेड परसेंट। तो पसंद आएगा तो चैनल को Like Share Subscribe कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care guys.